नक्षत्र तारे उर शितारे बदलते हैं अपनी चाल और आपके आचारे बताते हैं आपकी राशियों का हाल नत्रोन सादर जैसी क्रिष्ण हमारे यूट्यूब चेनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है मैं हूँ आपके साथ अचरिधर्मिंद शास्त्री आज हम आपको बताने जा रहे हैं देनिक राशीफल ये राशीफले 20 अक्टोबर 2021 बुदुबार का दिन है आश्मिन महा के शुक्लबक्ष की पूर्णिमा तिती रहेगी जिसे शरत पूर्णिमा के रूप में मनाए या शरत पूर्णिमा का महा पर्वु भी मनाये जा सकता है उत्तरा भादर पर नामक नक्षत्र होगा मीन राशी में चंद्रमा बिद्दिमान रहेंगे दिशासूल के अगर हम बात करें तो उत्तर दिशा में रहेंगे इसलिए उत्तर दिशा की यात्रा करना नुक्सान दा कि दाल राहुकाल जो कि दो पहर बारा बजे से शुरू हो करके एक बच के तीस मिट तक रहेगा राहुकाल के दोरान किसी भी प्रकार का शुब मांगलिक या नया कारी आपको नहीं करना चाहिए हालाकि राहुकाल का निर्ड़य आप अपने ख्षेत्र के पंचांग अत्वा के लेडर के नुसार कर सकते हैं क्योंकि राहुकाल कई स्थानों पर माना जाता है और कई स्थानों पर नहीं भी माना जाता है दैनिक ग्रह गोचर के दिहम बात करें तो ग्रहों के राजा सूरी देव जो की तुला राशी में वहीं चंद्रमा मीन राशी में मंगल ग्रह कन तुला धनो और मीन ये छे राशियां सबसे दिख भागिशाली रहने वाली है देन इनके लिए लाप प्रसिद्ध होगा धन लाप के सांसात का रिक्षितर में उन्नती तथा प्रगती के उत्ताम उसर प्राप्त हो सकते हैं तो अब हम आपको मेश से लेकर के मीन सभी बारा र शिवालों का देनिक राशी फल बताने जा रहे हैं हमारे इस ग्यानवर्धक वीडियो को अंते तक जरूर देखिएगा और अधिक से अधिक लोगों को शेयर भी करिएगा तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं मेश रासी की इस्थाई संपती प्रापर्टी के लेंदेन संबंदी कुछ लाबदायक योजनाएं बनेगी घर के बदलाव संबंदी विशय पर भी मातुपूर्ण चर्चा होगी रुके हुए अटके हुए काम पूरे होंगे अधिकतर समय मन और अंजन तथा परिवार के साथ मोज मस्ती संबंदी गती विडियो में व्यतीत होगा और उपाई के रूप में मा दुरगा के मंदिर में लाल फल चड़ाना आपके लिए शुपलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक नो होगा भागिशाली रंग आपका लाल होगा अब हम बात करते हैं व्रशब रासी की जीवन को सकारत्मक नजरिय से समझने की कोश करें इससे आपके अंदर चल रही कई गलत फेमिया सुलच जाएगी धर्म और अध्यात्म के प्रति आपका बड़ता विश्वास भी आपको शांती और मानसिक सुख प्रदान करेगा बच्चों को अपनी पढ़ाई में और अधिक ध्यान देने की आउशक्ता है इसलिए फ से निकलते समय यदि आप सफेद रंग की कोई भी मीठी वस्तू जैसे मिस्त्री या शकर खाकर के घर से निकलते हैं तो आपका देन शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक छे होगा भागिशाली रंग आपका गुलाबी होगा अब हम बात करते हैं मितुन राशी की घर में रिष्टदारों का या मेहमानों का आगमन होगा तथा आपसे विचारों का आदान प्रदान घर के वाटावरन को खुश्णुमा बनाएगा अपने महत्तुपूर्ण काम आप निप्टाने का प्रयास करेंगे युवाओं को आपसी वारतालाब से अपनी किसी समस्या का समाधान मिल जाएगा बच्चों पर कठोर नियंतर न रख करके मित्रवत व्यभार रखे इससे आसानीशे वे अपनी समस्याओं के आपके साथ शेयर कर पाएंगे और उपाई के रूप में हरी सबजी का डान करना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक आठ होगा भ आपको मिलेगा उर्जा से आप भरपूर महसूस रहेंगे घर की जर्वत संबंदी कारियों में आपकी विस्तता बनी रहेगी बच्चों के साथ उनके क्रिया कलापों में रुची जाहिर करना उनके आत्म इश्वास को और अधिक बढ़ाएगा घर की किसी महत्वपूर्ण वस्तू के खोने या चोरी होने की संभावना है किसी पर इलजाम लगाने से पहले अच्छी प्रकार से परताल अवश्य करे और अपनी वस्तू को संभाल कर रखे ओफिस के कुछ कामों को घर पर भी समय आपको देना पड़ सकता है और उपाई के रूप में भगवान करते हैं सिंग रासी की परिवारिक सदस्यों की सुक्स विधाओं का ध्यान रखने के प्रति आपका पूर्ण समर्पन भाव रहेगा किसी सामाजिक गतिविधी में आपका महतुपूर्ण योगदान होने की वजह से आप सम्मानित होंगे कोई आर्थिक परिशानी होने से आपके मित्र आपकी मदद के लिए ततपर रहेंगे परंतु कभी-कभी आपके विचारों में बहुत अधिक वहम व संक्रिनता परिवार के लोगों के लिए परिशानी का कारण बन सकती है इसलिए अपने व्यवहार व विचारों में लचीलापन बनाकर रखना अति आवश अब हम बात करते हैं कन्याराशी की किसी समयच से भी संस्था में आपका विशेस योगदान रहेगा जिस कारण आपको मान सम्मान व यश भी प्राप्ति होगी आपके अपनी व्यक्तिकत काम काफी हद तक सुचारू रूप से संपन होते जाएंगे अटके हुए रुके हु अच्छी खुशियां व्याप्त होगी और किसी अंजान व्यक्ति के विवाद में बिलकुल न पड़े क्योंकि उसकी वजह से आपको परिशानिया उत्पन हो सकती है उपाई के रूप में भर से निकलते समय यदि आप मिठाई के रूप में कोई भी मीठी वस्तु खाकर न दिल के बजाए दिमाग से काम लेना आपके लिए अधिक फायदेबन साबित होगा निकट संबंदियों के साथ प्रापर्टी को लेकर गंभीर और लाब दायक चर्चा होगी घर में कोई धार्मिक आयोजन संपन हो सकता है काम की अधिक्ता की वजह से स्वाभाव में चिर् करेंगे तो निश्चय ही आपके स्वाभाव में एक जो है सकारात्मक आपको नजरिया महसूस होगा और उपाय के रूप में भैवान विश्णू जी के मंदिर में कोई भी फल चड़ाना आपके लिए शुप्फलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक छे होगा भा आत्मसात करना आपके जीवन को कुछ सकारात्मक पहलियों से अउगत कराएगा बच्चे भी अनुशासी तथा अग्याकारी रहेंगे स्वास्त में हल्की पुल की परिशानी रहने की वजह से आपके कुछ काप अधूरे रह सकते हैं परन्तु तनाव को अपने उपर हावी न होने दे परिवारिक व्यक्तियों का उचित सहयोग आपको चिंता से मुक्त रखेगा अर्थिक स्थिति में सुधार होगा धनलाब होगा नए काम की आप योजना बनाएंगे तथा जो काम बहुत दिनों से अधूरे या अटके पड़े हैं उनमें भी आपको सुधार महस शाली रंग आपका लाल होगा अब हम बात करते हैं धनूराशी की राजनेतिक गतिविधियों से जोड़े मित्र आपके लिए भर्त पूर्ण साबित होंगे तथा उनके साथ लाबदायक मुद्दों पर विचार विमर्श होगा समय का भरपूर फाइदा उठाए मरोरंजन संबंदी कारियों में आपका समय बेतित होगा अपने व्यक्तिगत कारियों में किसी बहारी व्यक्ति को शामिल न करे कोई आपकी गतिविधियों का नाजाईस फाइदा उठा कर आपको नुकसान पहुचा सकता है बच्चों की गतिविधियों पर तथा उनकी संगत पर के दो होगा भागशाली रंग आपका पीला होगा अब हम बात करते हैं मकर राशी की सामाजी कारिकरताओं के साथ उनकी गती विधियों में पूरा सहयोग करना आपको महत्वपुर्ण मुकाम हासिल करवाएगा आपके व्यक्तित्व के सामने आपके विरोधी परास्त हो और उपाय के रूप में भगवान हनुमान जी के मंदिर में एक नारियल चड़ाना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा आपका भागशाली अंक पांच होगा भागशाली रंग आपका हरा होगा अब हम बात करते हैं कुम्बराशी की अपना अधिक्तम समय आप अपने घर के अटके हुए रुके हुए कारियों में वेतीत करेंगे इस्थाई संपती भूमी भवन वाहन संबंदी कारिय भी आपके संपन हो जाएंगे घर परिवर्तन की आप योजना बना सकते हैं कोई शुभ और मैंगलिक कारिक्रम भी आपके मन में चलते रहेंगे जिनके वि उपाई के रूप में यदि आप काले तिल शंकर भगवान के मंदिर में चलाएंगे तो आपका दिन शुफलदाई साबित होगा आपका भागिशाली अंक साथ होगा भागिशाली रंग आपका जामूनी होगा अब हम बात करते हैं मीन राशी की आज आपका अधिक्तम समय पारिवारिक लोगों के साथ व्यतित होगा और घर की सुक्सुविधा संबद्धी कार ये भी आपके पूर्ण हो जाएंगे अधिक समय आप जो है अपने क्रिया कलापों में व्यतित करेंगे रुके हुए अट के हुए काम आपके परिवार के सायोक से संपूर्ण हो जाएंगे भावनात्मक संबंद और अधिक मजबूत होंगे आपकी जो शंकालू या जित की प्रबत्ती है उसको परिवर्तन करना चाहिए थोड़ा सा व्यवहार में लचीला पन रखना बहुत आवश्यक होगा और के रूप में चट के ऊपर पक्षियों को दाना डालना आपके लिए शुफलदाई साबित होगा और आपका भाग गिशाली अंक एक होगा भाग गिशाली रंग आपका औरेंज होगा तुमित्रो या बारा राशी का देनिक राशी फल और उनको करने वाले उपायत अथ भा विवार को साधर जैसी कृष्णी साधर धन्यवाद